नमस्कार, मैं हूँ प्रखर प्रकाश मिश्रा, आप देख रहे हैं शख्सियत। शख्सियत में हमारे संग एक खास मेहमान मौजूद हैं, प्रतापगढ़ से जीत कर आए हैं, पहली बार संसद पहुँचे हैं। अपना दल के ऊपर उन्होंने चुनाव लड़ा और दो लाख सैंतीस हजार से पहुँचे और यहाँ तक कि कांग्रेस की जमानत जब्त उन्होंने करा दी प्रतापगढ़ के अंदर। मैं बात कर रहा हूँ कुंवर हरबंस सिंह की, मेरे साथ मौजूद हैं।
प्रतापगढ़ के मौजूदा सांसद और अपना दल के नेता कुंवर हरिवंश सिंह का जन्म 4 सितंबर 1950 को हुआ। साल 1971 में हरिवंश सिंह नौकरी की तलाश में मुंबई पहुँचे। यहाँ उन्होंने अपना कारोबार शुरू किया। यहीं से उन्होंने अपनी राजनीतिक करियर की शुरुआत की। हरिवंश सिंह कांग्रेस, समाजवादी पार्टी और बीएसपी की टिकट पर यूपी में लोकसभा चुनाव लड़े, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली। इसके साथ ही साथ हरिवंश सिंह महाराष्ट्र में भी विधानसभा चुनाव के दौरान अपनी किस्मत आजमाते नजर आए, लेकिन वहाँ भी उन्हें सफलता नहीं मिली। इस साल जब सोलहवीं लोकसभा के लिए चुनाव हुए तो अपना दल का बीजेपी के साथ गठबंधन हुआ और प्रतापगढ़ से उन्हें अपना दल ने अपना उम्मीदवार बनाया। इस बार हरिवंश सिंह दो लाख से ज्यादा वोटों से जीतकर पहली बार लोकसभा पहुँचे।
कुंवर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। कुंवर साहब, 1971 में मैं आपको लेके चलता हूँ, जब आप पहली बार नौकरी करने मुंबई पहुँचे थे। मुंबई से नौकरी करते करते राजनीति और फिर संसद पहुँचना, ये कैसे हुआ?
देखिए, ऐसा हुआ कि मुंबई जब मैं पहुँचा तो पहले तो मैं पैसा कमाने की दृष्टि से गया था, लेकिन जब मैं नई मुंबई गया तो वहाँ हमारे उत्तर भारतीयों में बड़ा अत्याचार हो रहा था। फिर लोगों ने हमको आगे बढ़ा कि भाई नेतागिरी करिए आप, पुलिस स्टेशन में जाना, उनको बचाना, और जगहों पे जाना, उनका काम करवाना, राशन कार्ड बनवाना, ये सामाजिक में था। करते करते और फिर धीरे धीरे मैं आगे बढ़ते रहा और आगे बढ़ते बढ़ते आज मैं हमारा पार्लियामेंट हूँ। Where there is will there is way. अगर आप ठान लीजिए तो वो काम हो जाता है। मुझे लोकसभा में आना था, मुझे पहले राज्यसभा भी ऑफर हुई थी, लेकिन मैंने कहा नहीं, राज्यसभा में मैं पहले नहीं जाऊँगा, पहले मैं लोकसभा में जाऊँगा, लोग हमको चुन के भेजेंगे। तो मैं बहुत ही आभारी हूँ प्रतापगढ़ की जनता का कि उन्होंने इतने अच्छे वोट से हमको चुन के भेजा है। और मैं अगर पूरी ज़िंदगी उनकी सेवा करूँगा शायद तब भी इस ऋण से मतलब मेरा उद्धार नहीं हो पाएगा। वहाँ बहुत सी समस्याएँ हैं, काम बहुत कम हुआ है पहले, और मैं ज़ोर से लगा हूँ अभी। और आते आते मैंने एक वहाँ फ्लाईओवर बनता है, बन रहा है, तो उसका आधा काम बाकी है, दस साल से बन रहा है। मैंने एक साल में संकल्प लिया कि उसको पूरा कराता हूँ। माननीय गडकरी जी ने उसके लिए करीब चालीस करोड़ रुपया सैंक्शन कर दिया तुरंत।
और उसका काम चालू हो गया है। एक बाईपास है, एक सौ पचहत्तर करोड़ रुपए का है, उसका लैंड एक्विजिशन काम चालू है, वो भी तुरंत मतलब आगे बढ़ रहा है। और मेरे ख्याल से अभी नोटिफिकेशन हो जाएगा, गजट हो जाएगा लैंड एक्विजिशन का। और उसके बाद स्मृति ईरानी जी का आभारी हूँ कि मैंने एक प्रमिस दिया था कि हाँ हम यूनिवर्सिटी बना देंगे, क्योंकि प्रतापगढ़ बहुत पीछे है शिक्षा की दृष्टि से, बहुत ही पीछे है। तो मैं हँसी मजाक में कहता था कि भाई हम लोग बम्बई मजाक करते हैं, बोलते हैं कि सौ पढ़ाने एक प्रतापगढ़ा, अब अगर पढ़ा तो दही से बड़ा। तो बहुत हँसते थे लोग। तो हमने कहा कि यहाँ महाविद्यालय खोलने से काम नहीं चलेगा, यहाँ विश्वविद्यालय की ज़रूरत पड़ेगी। तो स्मृति ईरानी जी का मैं बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने, मैंने सर्वे वगैरह करा के मंगा दिया, जब जो रिपोर्ट उनको चाहिए थी वो कंसीडर कर रही हैं और शायद इसी बजट में वो यूनिवर्सिटी क्लियर हो जाएगी, क्योंकि वो अमेठी से लड़ी थी और प्रतापगढ़ हमारा हमारा है, तो दोनों का बॉर्डर है, तो बॉर्डर पर कहीं विश्वविद्यालय बन जाएगा तो वहाँ के बच्चों को एजुकेशन मिलेगी।
ये बात आप कितनी गंभीरता से कह रहे हैं, विश्वविद्यालय आज तक नहीं मिला और अब अगर विश्वविद्यालय बनेगा, होता क्या है कि योजनाएँ बनती हैं लेकिन पूरी नहीं होती। अमेठी हो चाहे प्रतापगढ़ हो, उसकी दर्द यही रहा है।
देखिए, ऐसा है कि मोदी जी के नेतृत्व में एक खूबी है कि जो योजनाएं बन जाएंगी पूरी होंगी। आपने देखा होगा कि एक लाख छः हज़ार करोड़ रुपया तो कल वर्ल्ड बैंक ने सैंक्शन कर दिया गुजरात पैटर्न देख के। पैसे की कमी जब तक मोदी जी प्रधानमंत्री हैं तब तक पैसे की कमी नहीं पड़ेगी। और स्मृति ईरानी जी बहुत ही समझदार मंत्री हैं, बहुत फास्ट काम करती हैं, बहुत जल्दी निर्णय लेती हैं, बहुत कैपेबल मिनिस्टर है। इसलिए मेरा पूरा विश्वास है कि ये काम रुकेगा नहीं, बहुत जल्दी होगा ये।
रजवाड़ों का इतिहास रहा है प्रतापगढ़ का, क्या कुछ ऐसा है जिस विरासत पे आप गर्व कर सकें और आने वाले टाइम में वहां टूरिज्म भी डेवलप हो सके, ऐसा कोई प्लान है आपके पास?
देखिए, ऐसा है कि राजा महाराजा तो वहाँ रहे हैं, तीन बड़े राजा रहे। एक तो राजा भैया का परिवार है जो बड़े राजाओं में था, एक अजीत प्रताप सिंह का परिवार है जिसमें अनिल सिंह अभी हैं, वो भी सांसद रहे और यूपी में करीब बीसों साल मिनिस्टर रहे। और एक परिवार राजकुमारी रत्ना सिंह का है, इनके पिताजी दिनेश सिंह जी महाराज जी इंदिरा जी के टाइम में, नेहरू जी के टाइम में काफ़ी अच्छी पोजीशन में रहे और कैबिनेट मिनिस्टर रहे, तो चार बार वहाँ से सांसद चुन के आए। तो लेकिन मैंने देखा कि वहाँ काम कम हुआ किसी वजह से, जो विकास चाहिए था हो नहीं पाया है। तो बड़ी बड़ी जिम्मेदारियाँ लोगों को मिली और शायद ऊपर ऊपर ही रह गए, ऊपर पूरा देश देखने में जैसे चिराग तले अंधेरा रह जाता है, ऐसी कुछ बात है,
रामराज नहीं आ पाएगा।
क्योंकि सिस्टम ही पूरा करप्ट है, ठीक है। और तो मंत्री से लेकर संतरी तक गड़बड़ी चल रही है। तो ये माननीय मोदी जी के नेतृत्व में इसको हम लोग सुधारने की पूरी कोशिश करेंगे और पाँच साल में बहुत कुछ हो जाएगा, ऐसी मेरी उम्मीद है।
खास तौर पर वहां पे एक वॉलीबॉल का भी इतिहास है। प्रतापगढ़ में वॉलीबॉल के कई नेशनल खिलाड़ी हैं। खुद राष्ट्रपति अपने अभिभाषण में कहते हैं, प्रधानमंत्री इंडोर्स कर गए उसको। आप कैसे प्रतिभाओं को ढूंढेंगे?
देखिए, प्रतिभाएं तो वहाँ हैं, लेकिन उनके डेवलपमेंट के लिए कुछ किया नहीं गया है।
ठीक है, तो स्पोर्ट्स मिनिस्टर से बात करके उन प्रतिभाओं को कैसे डेवलप किया जाए। मैं देखता हूँ कि वहाँ दो चार गाँव के बीच में एक अच्छी टीम है और इंटर कंपटीशन होते हैं उनके, तो उनको अच्छा प्रोत्साहन दिया जाए, अच्छी तरह से प्लेयर्स को क्या चाहिए वो पूरी फैसिलिटी दी जाए, तो मेरे ख्याल से वहाँ के प्लेयर्स वॉलीबॉल में तो बहुत नाम करेंगे देश में, और वो इंटरनेशनल प्लेयर भी बन सकते हैं वॉलीबॉल के, इतनी अच्छी स्टेमिना उनकी। तो इसमें हम कोशिश करेंगे पूरी।
कोई ऐसी चीज़ करेंगे कि उनके लिए कोई वजीफ़ा हो, इंटर कॉलेज से ही, हाई स्कूल से ही, जो लड़के लंबी कद काठी के हैं, मजबूत हैं, उनको पहले ही स्पोर्ट्स कोटे में आगे लेके आया जाए। और वहाँ, क्योंकि आप स्कूलों को समझते हैं, स्कूलों के अंदर ये माहौल कैसे क्रिएट होगा?
देखिए, मैं खुद एक उद्योगपति हूँ, छोटा मोटा जो भी है, बहुत बड़ा उद्योगपति तो नहीं हूँ, मैंने मुकेश अंबानी में हूँ। मैंने उद्योग में पैर रखा है और अपना भी फंड मैं इन बच्चों पे खर्च करूँगा, ऐसे कोई सरकारी फंड के ऊपर मैं डिपेंड नहीं करूँगा। हमारा घर, मैं खुद का भी पैसा इन प्रतिभाओं पे खर्च करके इनको हम आगे ले जाएंगे और गवर्नमेंट से भी जो हेल्प हो सकती है वो भी हम ले जाएंगे।
आंवले की खेती आपके यहाँ बहुत है, ये आंवला कैसे इंटरनेशनल प्रोडक्ट बन जाए, और प्रतापगढ़ का तो वो ब्रांड है, लेकिन वो आंवला आय के लिए भी ज़्यादा काम दे, वहाँ की महिलाओं को भी उसमें इन्वॉल्व किया जाए।
बड़ा अच्छा प्रश्न आपने किया कि पहले बगीचे लगाए जाते थे, आज बगीचे वहाँ किसान काट रहे हैं, बगीचे काट रहे हैं किसान। सबसे सस्ता कोई चीज़ हमको दिखाई पड़ा तो इस पृथ्वी पर प्रतापगढ़ का आंवला दिखाई पड़ा, दो रुपया किलो। दो रुपया किलो में कोई परचेजर उनके पास नहीं है। इसी आंवले का उनको पंद्रह रुपया किलो मिला करता था, तब किसान मस्त था। आज दो रुपये किलो में नहीं बिक रहा है। यही मैं कह रहा हूँ कि ध्यान नहीं दिया गया, नहीं तो अगर फूड प्रोसेसिंग यूनिट वहाँ लग जाती या वहाँ फूड पार्क बन जाता तो आज ये किसान बहुत मालामाल रहते। और वो वर्ल्ड फेम का आंवला है, मतलब विश्व प्रसिद्ध आंवला है वो। उस आंवले में रेशा नहीं है, उस आंवले का पल्प बन सकता है। अभी हमने इसके लिए गोष्ठी किया, मुझे चुन के आए तो अभी दो ही महीना हुआ करीब करीब, ठीक है। तो अभी मैंने पिछले शनिवार को बम्बई में गोष्ठी रखवाया था पत्रकारों के माध्यम से। सुधीन्द्र कुलकर्णी जी हैं, वो एक एनजीओ चलाते हैं, उसके माध्यम से गोष्ठी हुई और हम लोग तीन सांसद थे उसमें, मैं था और मैंने लल्लू भाई को बुलवाया था, लल्लू सिंह हैं फैजाबाद से, और उसी क्षेत्र से लगभग हमारे शरद त्रिपाठी जी हैं जो यंग एमपी हैं एकदम। तो तीनों ने अपनी अपनी बात कही। हम चाहते हैं कि पूर्वांचल और अवध मिल के एक बढ़िया सा एयरपोर्ट वहाँ बने जो हमारा एक हब बन जाए बढ़िया, और वहाँ से जो है एक्सपोर्ट वगैरह बढ़िया हो सके, जैसे नासिक बना हुआ है तो बनारस भी हो सकता है ये। तो हम लोग संभावनाएं तलाश रहे हैं। जैसे मैं खुद एक शुगर फैक्ट्री लगवा रहा हूँ, आज शुगर फैक्ट्रियाँ बंद हो रही हैं, तमाम फैक्ट्रियाँ बेच दी गई मायावती जी ने, कम से कम इतना उनको ध्यान नहीं आया कि कम से कम ज़मीन रहेगी तो आगे उद्योग लगाया जा सकता है, तो उन्होंने धड़ाधड़ बेच डाला और औने पौने भाव में बेच दिया। अभी क्या उनके अंदर की बात है भगवान जाने।
लेकिन जगह ही नहीं, जगह भी नहीं रखा। अब वहाँ प्लाटिंग हो रही है, इंडस्ट्री की जगह ख़त्म हो गई, वैसे भी पूर्वांचल में जगह बहुत कम है। तो लेकिन फिर भी मैं एक फैक्ट्री लगा रहा हूँ। माननीय मुख्यमंत्री से मेरी एक साल पहले बात हुई थी, उन्होंने कहा कुछ करिए, हमने कहा आपकी पॉलिसीज क्लियर नहीं है, तो उन्होंने किताब वगैरह बताया, तो हमको स्टडी किया और पूरा वो मॉनिटरिंग भी कर रहे हैं मुख्यमंत्री जी अखिलेश जी कि कैसे फैक्ट्री जल्दी से पूर्वांचल में खुल जाए। और उसमें शुगर फैक्ट्री है, इनके पास बिजली नहीं है, तो हम पावर प्लांट को जनरेशन में ला रहे हैं। जो बगास निकलेगा, जिसको खोया कहते हैं, तो जूस निकलने के बाद आधी खोया गिरेगी आ, मतलब बॉयलर में, बॉयलर में, और आधी खोया चली जाएगी गोडाउन में।
पावर जनरेशन के लिए।
तो पाँच महीना जब मिल चलेगी, पाँच महीना तो ये जलती रहेगी चौबीस घंटा, और पाँच महीने के बाद जब ये ख़त्म हो जाएगा, सीजन ख़त्म हो जाएगा, तो वो जो गोडाउन में रहेगी बगास वो वापस आएगी। तो दस महीना ये प्लांट चलेगा ये पावर वाला। तो पावर हमको ख़रीदना नहीं है, पावर हमको चार मेगावाट लगेगा फैक्ट्री चलाने के लिए। सोलह मेगावाट हम गवर्नमेंट को देंगे, जो आज बहुत बहुत क्राइसिस है पावर की। तो सोलह मेगावाट बिजली में अगर वो हमारे ज़िले से बाहर नहीं कहीं ले गए तो हमारे बच्चे जो पढ़ते हैं सात बजे से ग्यारह बजे तक, उनको लाइट की तकलीफ नहीं आएगी।
आप बात कह रहे हैं कि हम शुगर फैक्ट्री लगाना चाहते हैं, गन्ना किसान उत्तर प्रदेश में रो रहा है, उसका बकाया सरकार नहीं दे रही है, शुगर मिले नहीं दे रही हैं, वो गरीब हो गया है, कैसे उसका पैसा मिलेगा वापस?
देखिए, ऐसा है कि मैं तो पैसा दूंगा उनको, उसमें गवर्नमेंट की भी गलत पॉलिसी है। शक्कर का रेट आप मतलब कोई फिक्स नहीं करते, शक्कर बिकेगी अट्ठाईस रुपये उनतीस रुपये में, अब अट्ठाईस अट्ठाईस सौ रुपये आप गन्ना का रेट दिला देंगे। मायावती जी किसानों को खुश करने के लिए रेट बढ़ा दी, कभी मुलायम सिंह जी ने बढ़ा दिया, कभी अखिलेश सरकार जी ने बढ़ा बढ़ा दिया।
बढ़ा तो दिया, ये वहां तक जाएगा कैसे, पहुंचेगा कैसे?
नहीं नहीं, देखिए ऐसा है कि और प्रदेशों में चौबीस रुपये से ज़्यादा रेट नहीं है, आपने अट्ठाईस उनतीस रुपया कर दिया, तो कैसे वो दे पाएगा? इसके लिए तमाम रिपोर्ट आई है कि जो गन्ने का रेट हो उस शुगर के रेट से जब तक आप तालमेल उसका नहीं बैठाएंगे तब तक कैसे फैक्ट्री सर्वाइव करेगी।
आप लोग अपना दल से दो सांसद लेकर आए, जीते हैं, और ये भी कहा जाता है कि पटेलों ने प्रधानमंत्री को प्रधानमंत्री बना दिया, वो वहां पे लड़ रहे थे बनारस के अंदर। तो क्या आपकी पार्टी ये सोच रही है कि आपके यहां से भी मंत्रिमंडल में कोई जाए? और सबसे बड़ी बात, क्या एक्सपेंशन में आपको जगह मिलेगी या फिर अनुप्रिया पटेल को मिलेगी?
देखिए, ये तो नरेंद्र मोदी जी के ऊपर है कि किससे वो क्या काम लेना चाहते हैं, ठीक है, वो उनके ऊपर है। जहाँ तक बात है मुझे, मैं तो एमपी बन के बहुत खुश हूँ। मैंने ईश्वर से यही मांगा था कि मुझे लोकसभा में भेज देना। मैं आपको एक शायर की बात बताता हूँ कि एक लड़की से बहुत प्यार करता था, एक शायर मुसलमान था, और उसकी शादी हो गई। जब वो जाता था मस्जिद में तो वही प्रेयर करता था कि भाई हमको इससे शादी हो जाए, इसके बाद कुछ नहीं चाहिए। इसी तरह से उस लड़की ने पूछा कि अब तुम क्या मांगते हो, पहले तो हमको मांगे थे, मिल गया। तो बोला अब कुछ माँगता ही नहीं, मैंने लास्ट वही मांगा था। तो उसने एक शेर लिखा जो मेरे ऊपर भी लागू होता है कि सब कुछ तो मैंने मांग लिया तुझको मांग कर, उठते नहीं है हाथ मेरे इस दुआ के बाद।
मैं चलते चलते सिर्फ ये जानना चाहता हूं, इस साल के अंदर वो कौन से तीन संकल्प आपने लिए हैं जो एक साल के अंदर आप प्रतापगढ़ की जनता को देना चाहते हैं?
देखिए, एक साल में मैं चाहता हूं कि वहाँ यूनिवर्सिटी का काम चालू हो जाए, फ्लाईओवर कंप्लीट हो जाए। वो फ्लाईओवर इतना खतरनाक है कि आधा आधा घंटा जाम रहता है।
तीसरा एक बड़ा सवाल है, प्रतापगढ़ में स्वास्थ्य की सुविधाएं बेहतर नहीं है। आपने बात कर ली कम्युनिकेशन की कि हमें देना है, कनेक्टिविटी देनी है, रेलवे का डबल ट्रैक आपके यहां नहीं है और वहां पे स्वास्थ्य की सेवाएं नहीं है बेहतर।
देखिए, रेलवे का हमारे यहाँ डबल ट्रैक नहीं है, हमको डबल ट्रैक के लिए कोशिश करेंगे। ट्रेन हमने मांगा था, ट्रेन हमको मिल गई, एक नई ट्रेन मिल गई, तो वो बनारस जाएगी प्रतापगढ़ होके, तो एक सुविधा तो हमको मिल गई। पद्मावत जाती है, उसमें हमने कहा कि भाई तीन चार डब्बे लगा दो, वो मंत्री जी ने मान लिया है। उसमें कैटरिंग की कोई सुविधा नहीं है, वो भी उन्होंने कहा कि हम एक कोच लगा देते हैं। तो मतलब एक ही साल में तो सब कुछ नहीं हो जाएगा एक ही बजट में।
कुंवर हरबंस सिंह जी का कहना है कि जनता ने दो लाख सैंतीस हजार से जिता के पहुंचा दिया है, मेरे ख्वाबों को पूरा किया है, मैं जनता के ख्वाबों को पूरा करूंगा। और वो सीधे तौर पर कहते हैं कि सब कुछ मिल गया है तुझे मांगने के बाद, अब हाथ मेरे उठते नहीं इस दुआ के बाद, यानी संसद तक पहुंचा हूं, अब मैं जनता का सेवक बनकर काम करूंगा। हम भी ये वादा कर रहे हैं दर्शकों से कि अगर हरबंस जी ने प्रतापगढ़ के लिए काम पूरे नहीं किए तो हम उनसे फिर सवाल उठाएंगे और फिर पूछेंगे। वादा किया है उन्होंने कि जल्दी से जल्दी ओवरब्रिज बन जाएगा और जल्दी से जल्दी वहां पर एक यूनिवर्सिटी खुलेगी। हम भी उम्मीद करते हैं कि प्रतापगढ़ के दिन अब बदलेंगे। आज साधना न्यूज में इतना ही। प्रखर प्रकाश मिश्रा को दीजिए इजाजत। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप बने रहें साधना न्यूज के साथ। नमस्कार।